नमस्कार दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में एक बहुत ही शानदार और पॉजिटिव न्यूज़ के साथ। जी हां दोस्तों, छत्तीसगढ़ में 406 पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है। कौन से पद है, क्या है इसकी योग्यता, इसकी आयु सीमा, पूरी जानकारी देंगे। बिना किसी तरीके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। बिना किसी तरीके वीडियो को स्टार्ट करें। तो देखिए दोस्तों, जो आज मैं आपको पद बताने वाला हूँ, जिस विज्ञापन भर्ती के बारे में बताना चाह रहा हूँ, उसका जो भर्ती का विज्ञापन है वो ज़िले वाइज निकला है। अब वो ज़िले वाइज निकला है तो आप सभी को बताना चाहूँगा उसकी योग्यता सभी की समान रहेगी, बस ज़िले अलग अलग रहेंगे। तो मैं आपको योग्यता जो बताऊँगा आप उस योग्यता को देखिएगा, बाकी जो आ, बोलना चाहिए सारी चीज़ें वो सेम रहेगी, ठीक है। तो देखिए, सबसे महत्वपूर्ण बात है रायपुर में। रायपुर में आपके स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, यहाँ पे स्टाफ नर्स, एमपीडब्ल्यू और जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट और क्लास फोर, ऐसा करके टोटल देखा जाए तो टोटल छिहत्तर पद है, टोटल छिहत्तर। और अगर हम टोटल देखें तो 304 पद, 304 पद रायपुर में ही निकला हुआ है। जहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे ये जो है संविदा भर्ती है, रेगुलर भर्ती नहीं है, ये जो है संविदा भर्ती है। जहाँ पे आप सभी को बताना चाहूँगा इसके लिए जो योग्यता है, अगर हम स्टाफ नर्स की बात करें तो बीएससी नर्सिंग में आपको उत्तीर्ण होना है, साथ में आपको रजिस्ट्रेशन भी है करवाना है, मैं कई बार बता चुका हूँ। साथ में एमपीडब्ल्यू में बारहवीं पास और एक वर्ष ये आपको कोर्स करना है। और तीसरा है जो जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट में बारहवीं पास प्लस एक ईयर का कंप्यूटर डिप्लोमा, और चौथा फोर्थ क्लास के लिए टेंथ पास है। अब अगर हम इसके बारे में बात करें तो इसके लिए जिला रायपुर में छत्तीसगढ़ में रजिस्टर्ड डाक स्पीड पोस्ट एवं रजिस्ट्री के दिनांक 18 अप्रैल 2022 तक कार्यालयीन समय, मतलब 18 अप्रैल, आज तारीख है आपकी ग्यारह बारह तारीख, छः दिन है। आप जहाँ पे भी छत्तीसगढ़ में निवास करते हैं तो, तो आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो तीन चार दिन या पाँच दिन में आराम से जो है पोस्ट के द्वारा पहुंच सकता है। तो आप रायपुर में ये जो जितने भी पद बताए हैं उस पर आप अप्लाई करिएगा। देखिए यहाँ पे जो नियम कायदे की बात करूँ मैं तो नियम कायदा लगभग लगभग सेम है, क्योंकि देखिए आवेदन शुल्क लगेगा इसमें आपका पीएससी, VYAPAM और कनिष्ठ कर्मचारी चयन आयोग में नहीं लगेगा, परंतु इस टाइप की जो भर्तियां होंगी उसमें आपके लिए ये जो है वो लगेगा। साथ में अगर हम बात करें, ये जो है दिव्यांग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और महिला के लिए सौ रुपये है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए दो सौ रुपये है और अनारक्षित सामान्य वर्ग के लिए तीन सौ रुपये है। इसके अलावा कार्यालयीन समय अट्ठारह तारीख तक आपको साढ़े पाँच बजे तक वहाँ पे पहुँच जाना है। न्यूनतम आयु याद रखिएगा 18 वर्ष है, मैक्सिमम आयु 70 वर्ष है, इस चीज़ के लिए याद रखिएगा। आप याद रखिएगा कि यहाँ पे पाँच वर्ष के लिए होगी ये जो नियुक्ति होगी और यहाँ पे पंद्रहवें वित्त आयोग की अवधि के अनुसार निर्धारित किया जाए गया है, जो भी निर्धारित किया गया है। इसके अलावा जो है आप देखेंगे इसकी आयु की जो गणना है वो एक जनवरी 2022 के अनुसार की गई है, तो आप सभी उस चीज़ के लिए भी निश्चिंत रहिएगा। इसका जो पूरा पीडीएफ है डिटेल में आपको मेरे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। ये रही बात रायपुर संभाग, याद रखिएगा रायपुर में कोई भी अप्लाई कर सकता है, चाहे वो आपका कोई भी जिला में हो वो अप्लाई कर सकता है। लेकिन वहीं दूसरी ओर जो कोरबा जिले में निकला है तो उस कोरबा जिले में तृतीय और चतुर्थ श्रेणी की भर्ती में सिर्फ वहीं के निवासियों को प्राथमिकता दी जाएगी, याद रखिएगा। इसके अलावा कोई भी जिला अगर वहाँ फॉर्म भरेगा तो उसको प्राथमिकता नहीं दी जाएगी, सिर्फ वही जिले वाले फॉर्म भरेंगे। तो एक बहुत ही अच्छा है क्योंकि वहाँ पे आपके स्क्रीन पे शो हो रहा होगा टोटल छिहत्तर पद है आपके, आ, सीधी सी बात है जो तृतीय और चतुर्थ श्रेणी में है, जिसमें कि staff nurse, MPW, junior secondary और क्लास फोर ऐसा करके है, वहाँ पे भी टोटल 19-19 पद करके ऐसा करके छिहत्तर पद निकले हैं। अब अगर हम इसकी जो वॉक इन इंटरव्यू की बात करें तो देखिए स्टाफ वहाँ पे वॉक इन इंटरव्यू हो रहा है, जबकि रायपुर में क्या हो रहा है, आपको डाक स्पीड डाक के माध्यम से भेजना है और सारी चीज़ें फिर जो है वो आपको मेरे पीडीएफ में जानकारी मिल जाएगी। लेकिन ये जो है कोरबा वाला वॉक इन इंटरव्यू है, जिसमें कि स्टाफ नर्स के लिए है बाईस अप्रैल, एमपीडब्ल्यू के लिए है तेईस और जूनियर सेक्रेटरियल के लिए पच्चीस और उसके बाद क्लास फोर का है तेईस। तो इस प्रकार से यहाँ पे कोरबा वालों के लिए भी है और रायपुर वालों के लिए है। रायपुर वाले मतलब सभी लोग भर सकते हैं, लेकिन कोरबा वाले में सिर्फ कोरबा वाले भर सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ें हो गई। बाकी इसका जो नियम कायदा है दोनों का सेम है, ठीक है। इसका पूरा डिटेल है आपको मेरे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है टेलीग्राम का, आप ज्वाइन हो जाइए। ये रही बात स्वास्थ्य विभाग की, आप देख रहे होंगे कंटिन्यू कल जैसा कि मैंने आपको बताया 800 पद स्टाफ नर्स के ही निकले हैं। तो इसका जो पूरा डिटेल है किस किस जिले में निकला है उसका पूरा जानकारी आपको मेरे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। साथ में आप लोगों ने देखा कल ही परिवहन अधिकारी का जो पद निकला CGPSC के द्वारा, उसका भी जो है शुल्क माफ़ी है, वहाँ पे भी आप फ्री में अप्लाई कर सकते हैं अगर आप छत्तीसगढ़ के निवासी है तो। इसके अलावा अगर हम बात करें बात करें आप सभी के लिए, सिविल वालों के लिए भी जो है जॉब आ गया, वैकेंसी आ गई, इलेक्ट्रिकल वालों के लिए भी वैकेंसी आ गई विद्युत विभाग में, और तीसरा मैकेनिकल वालों के लिए भी वैकेंसी आ गई। ये रही बात, अभी ये जो है ट्रेलर है, अभी पिक्चर पूरी बाकी है आने वाले समय में, चाहे वो सिविल वाले हो, इलेक्ट्रिकल वाले हो, मैकेनिकल वाले हो, आपके लिए आएंगी। रही बात, बहुत सारे लोग बिजली विभाग की रिजल्ट के बारे में बात कर रहे हैं, तो अभी तक यही अपडेट मिला है कि उसका जो रिजल्ट है बहुत ही जल्द आएगा, इसके लिए आप निश्चिंत रहिएगा।
तीसरी और महत्वपूर्ण बात यह है कि आप सभी को बताना चाहूँगा कि आने वाले समय में चाहे वो एग्रीकल्चर वाले हो या उद्यानिकी वाले हो या ग्रंथपाल वाले हो, जो बी लीव करते हैं, उनके लिए भी बहुत ही अच्छी सूचना मिलने वाली है। इसके अलावा डेंटल डेंटल वालों के लिए निश्चिंत रहिएगा 140 से अधिक पोस्ट बहुत ही जल्द CGPSC के माध्यम से भरे जाएँगे। इसके अलावा भी VYAPAM में भर्तियों का सिलसिला जारी जारी रहेगा, इसके लिए आप निश्चिंत रहिएगा। अब जो मेरा वीडियो है, अगला वीडियो जो रहेगा वो आपको ग्रंथपाल या जो भी वैकेंसी निकलेगी, अगर वैकेंसी निकलती है तो वैकेंसियों के संबंध में बता दिया जाएगा या आपको ग्रंथपाल भर्ती से संबंधित जानकारी दे दी जाएगी। और एक और खबर मंत्रालय से निकल के आ रही है, उसकी भी जानकारी मैं आपको बहुत ही जल्द देने वाला हूँ। तो आप लोग निश्चिंत रहिएगा, अपनी तैयारी पर फोकस करिए। यही एक आज आपको पूरा बताना था। आशा करता हूँ कि आपको पूरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। तथा ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहें और मस्त रहें।